Top 5 Best camera smartphone Under 40 thousand तो वह अगर आपको camera smartphone चाहिए और अगर आपका प्रेट्ट चार्य सबतार है ये वीडियो मैं आपके लिए करूँ जाते समय खराब नहीं करते है यार बात करते है Number 5 की Number 5 की बात करें Number 5 पर यार मैंने रखा MI10T Pro को तो MI की आउर से आपको देखने को मिल जाता है 5G स्मार्ट फून है, फून बहुत ही ज़्यादा सही है, एंड इसके कलर लुक को वगरा भी आपको बहुत पसंद आने वाली है, मैं आपको पता देना चाहता हूं, कि दो कलर्स में देखने को मिलता है, बलैक कलर में एंड इसकी देज़स्के बात करूँ, आपको IPS LCD देखने को मिल जाती है, जो की गृरिला ग्लास 5 की पर्ड़ाइक्शन के साथ देखने को मिल जाती है, फून जो है वो सॉलिड है ऐलुमिनियम फ्रेम के साथ देखने को मिलता है अगर गिर भी जाता है तो खराब वगरा नहीं होने वाला आप नॉर्मली यूज़ कर सकते हो दो विर्ट में फून देखने को मिलता है 6GB RAM के साथ एट जीबी RAM के साथ storage वेरिट आपको एक देखने को मिलेगा मतलो आपको 128GB storage देखने को मिल जाता है आपको triple camera देखने को मिल जाता है 64MP प्लस 30MP प्लस 5MP जिस पर आप 8K video shoot कर सकते हो और 4K shoot भी कर सकते हो आपको तगड़ा chipset देखने को मिल जाता है जो कि snapdragon 865 processor के साथ देखने को मिलता है बहुत अगड़ा अगर आपने hardcore gaming करनी है आप सभी के लिए भी perfect deal होने वाला है अभी बात करते है बैंटरी की फाव तोटन एमच की बैंटरी मिल जाती है फास्ट चार्जिंग की बात कर आपको 33 वाड़ का फास्ट चार्जिंग देखने को मिल जाती है इस स्मार्टफून में तो यहर में स्मार्टफून में आपको बता दिये MI10T Pro के अगर आप इस स्मार्टफून के और जाना जाते हो आप जा सकते हो अपने गेमिंग करने हैं तो भई आप कर सकते हो 40,000 के बजर रेंज में आपको 12GB RAM के साथ देखने को मिलेगा तो इसके स्पैसिफिकेशन भी बहुत ही जादा तगड़े हैं इसका डिजाइन लोग वगरा भी बहुत अपर है यह तीन कलर में देखने को मिलता है लेकिन जो इसका औरेंज गलर आता है वो बहुत ही जादा मतलब इसको बहुत सूट करता है 2020 में बहुत यह स्मार्टफून बिखा है बहुत लोगों ने पसंद किया अगर मैं इसके चिप सेट की बात करूँ आपको स्नैप्रेगन 865 परसाइसर मिल जाता है जो कि 7 अनिमेटर टेकनोल नहीं उने वाला टूटने नहीं वाला एंड मैं आपको बता देना चाहता हूं यह 5 वेरिंड में देखने को मलता है 6GB RAM के साथ 8GB RAM के साथ 12GB RAM के साथ एंड जो स्टोरेज वेरियंट है वो आपको डिफरंड देखने को मिल जाता है 48MP 30MP 30MP प्लस 30MP 2MP जिसपर आप 4K वीडि टिक ने को मिल जाता है तो बहुत को बछुट यदा इनको पसंद किया तो अगर आप भी लेना जाते हो आप जा सकते हो इस smartphone की और अगर आपके multitasking करने हैं gaming करने हैं अगर आपको slim and stylish smartphone चाहिए आप सभी के लिए भी perfect deal हो सकता है IQ 003 आगे बात कहते हैं नंबर 3 की नंबर 3 की बात करूँ नंबर 3 पर यार मैंने रखा OnePlus 8 को तो अगर आप OnePlus लवरो आप इस smartphone की और जा सकते हो अगर मैं smartphone की बात करूँ जब से पहले भी मैं आपको पता देना चाहता हूँ यह smartphone भी आपको 5G देखने को मिलता है color look design वगर आपको इसका भी बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाला है मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि यह भी smartphone जो है वो चार colors में देखने को मिलता है लेकिन इसको green color सच में बहुत ही ज्यादा सूट करता है प्लस आपको gorilla glass 5Q protection देखने को मिलता है aluminum frame के साथ देखने को मिलता है आपको fluid amolet display मिल जाएगी जो की 90 refresher के साथ देखने को मिलती है अगर मैं बहुत कर इसके chipset की तो इसमें भी आपको snapdragon 865 देखने को मिल जाता है जो की 7 nanometer technology के साथ based है अगर आपने high setting पे gaming करनी है आप easily normally कर सकते हो यह smartphone दो वेरिड में देखने को मिलता है 8GB RAM के साथ 12GB RAM के साथ जो भी मतलब जो भी वेरिड में आ जाना जाते हो आप उसके और जा सकते हो आपको triple camera मिल जाता 48 में आप एकसल प्लस 60 में आप एकसल प्लस 2 Megapixel जिस पर आप 4K वीडियो शूट कर सकते हो 30 and 60 fps पर ठीक है आपको 60 Megapixel के अज़गा सेलफी मिल जाती है जिस पर आप 1080P पर वीडियो शूट कर सकते हो अगर मैं मैं बात करें इसके बैंटरी की तो आपको 4300 एमेच की बैंटरी मिल जाती है फास्ट चार्जिंग की बात करूँ आपको 30 वाट का फास्ट चार्जिंग देखने को मिल जाता है 1 प्लस 8 में तो मैं आपको बता देना चाता हो 1 प्लस 8 हो गया and IQ 003 हो गया इसको बहुत ही ज् मेरा पज़ै चार्जश!」 अगर मैं स्मार्टफून की बात करों तो यह सिक्स कलर्ण में देखने को मिलता है सब आपको बहुत ही ज़्याद से में हैं सबसे अच्छी बात मैं आपको बताऊं तो इसके जो कैमरा कॉलिडी है ना वो बहुत अगर आपको कैमरे के स्मार्टफून चाहिए समसिंग ग्लाक्सी एस्टोंटी एफ आपके लिए पॉफट चॉइस हो सकता है आप इस स्मार्टफून के और जाज सकते हो आपको आपको 4K option मिल जाता है बैक कैमरे में और फ्रंट कैमरे में भी आपको 4K option मिल जाता बई और क्या चाहिए अगर आपने 6.5 इंच की डिस्पले देखने को मिलेगी जो की Super AMOLED डिस्पले जो की 120 रिफ्रेश्ट के साथ देखने को मिलती है तो Samsung के फूंस की खासित होती है इनकी डिस्पले, इनकी बेंटरी लाफ एंड इनका प्राइवेसी सिस्टम अगर मैं चिप सेट की बात करूँ आपको Snapdragon 865 देखने को मिल जाता है जो की 7 nanometer technology के साथ बेस्ट है, अगर मैं variant की बात करूँ तो यार ये स्मार्टफून 3 विड में देखने को मिलता है, 6 GB RAM के साथ एंड 8 GB RAM के साथ जो भी budget में सेट बैट आप उसके और जा सकता है आपको triple camera मिल जाता है 12 megapixel प्लस 8 megapixel प्लस 12 megapixel ठीक है पहले कले खोलने लगा था आपको 4K option मिल जाता है back camera में 32 megapixel की selfie मिल जाता है selfie में भी आपको 4K option देखने को मिल जाता है आपको 4500 mAh की बैटरी मिल जाता है fast charging स्पोर्ड करता है 25 watt के साथ प्लस आपको wireless charging भी दिखने को मिल जाता है 15 watt के साथ end reward charging भी स्पोर्ड करता है यह smartphone तो यहार main specification में आपको बता दिये Samsung Galaxy S20 FE के भी तो पही आप इस smartphone के और जाज अगते हो तो इस चीज़ को आप दियान में रखना है आगे बात करते है number one की number one की बात करूँ number one पर यार मैंने रखा है Asus ROG Phone 3 को तो सबसे पहले भी मैं आपको यह चीज़ बता देना चाता हूँ पहले इसका price 50,000 देखने को मिल जाता है लेकिन अभी इसका price कम हो गया because Asus ROG Phone 5 है वो लाउंच हो गया इसका price कम हो गया आपको देखने को मिल जाता है 40,000 के बजरवेंच में वैसे इसका price है 41,000 इस चीज़ को आप दियान में रखना अभी बात करते है इसके specification की के display की बात करते है तो आपको 6.59 इसकी display देखने को मिल जाती है जो की AMOLED डिस्प्ले जो की 144 रिफ्रेश्ट के साथ देखने को मिलती है प्लस Gorilla Glass 6 की production के साथ देखने को मिलती है Aluminium frame के साथ देखने को मिलता है backside में आपको RGB lighting देखने को मिल जाती है air trigger देखने को मिल जाती है मतलब इसके specification बहुत है gaming के लिए perfect smartphone है CDC बात है यार chipset की बात को आपको Snapdragon 865 देखने को मिल जाती है जो की 7 nanometer technology के साथ based है and मैं आपको बता देना चाहता हूँ ये smartphone आपको 5 वेरिड में देखने को मिलता है 8GB RAM के साथ 12GB RAM के साथ and 16GB RAM के साथ and आपको triple camera मिल जाता है 64MP plus 30MP plus 5MP पहले 2MP होने लगा था आप 8K video shoot कर सकते हो and 4K video shoot कर सकते हो back camera में 24MP के साथ आपको selfie मिल जाती है इस selfie में आपको 4K option नहीं देखने को मिलता आपको 6000 mAh की battery मिल जाती है आपको like cooling system देखने को मिल जाता है जो कि आपके smartphone को heating issue में नहीं जाने वाला अगर आप hardcore gaming करोगे तो वो heat नहीं होने वाला जल्दी जितनी भी आपने hardcore gaming करनी है आप कर सकते हो विकर्द जो smartphone है वो बना ही gaming के लिए बना ही multi-dasking के लिए तो यार अभी मैंने आपको इतने smartphone बता दिए तो यार अगर आपको gaming के लिए चाहिए असूस rock phone 3 आपके लिए perfect deal हो सकता है अगर आपको slim stylish design चाहिए अगर आपको अपर चाहिए तो मैं आपको recommend करना जाता हूँ Samsung Galaxy S20 FE आपके लिए perfect deal हो सकता अगर आपका budget 40,000 है तो यार अभी मैंने आपको इतने smartphone बता दिए जो भी आप लेना जाते हो आप ले सकते हो तो यार अभी मेरी वीडियो यहीं पर हो जाती है अगर आपको मेरी वीडियो चलेगी या वीडियो को like करना, comment करना, share करना दोस्तों को बेदना, दोस्तों के भी दोस्तों को बेदना उनको भी कहता ना कि जानको को दे सब्सक्राब वीडियो को करते like और इंस्ताग्राम पे कले, follow link भुगारा यार आपको डिस्क्रिप्रीब बाक्स ने देखने को मिल जागा अभी मेलते नाक्स्ट वीडियो मेंने वीडियो को जाग, thank you